उन्नाव से आरी है बड़ी खबर उन्नाव में दहेज लोभियों ने अत्याचार की अंतिम चरम सीमा पार कर दी उन्नाव जिले के कोतवाली हसन गज थाना छेटर के निवासी सराय मलिका दिम सैलंद्री उम्रेल लगभग 25 वर्ष पुतरी रामधर सिंach की साधी हिंदू रिती रिवाज के साथ कोतवाली हसन गज अमोयया निवासी सुगवीर सिंग के साथ की माईके वालों ने आरोप लगाया है कि बेटी की साधी के बाद से ही पती सुबीर सिंग, ससुर सोहन सिंग, साथ सहित ससुराल वाले अक्सर दहेज की मांग को लेकर के प्रतारित करते थे विवाहिता के भाई दिवाकरसी ने तहरीर देकर आरोप लगाया है कि दहेज की मांग पूरी ना होने पर विगत 4 जन्वरी सन 2019 को साम को सैलेंद्री ने फोन कर आग लगा देने की सूचना दी जिस पर माय के वालों ने आननफानन 3 किलोमेटर दूर इस्तर ससुराल पहुँचकर अदजली गर्वती बहन को गंभीर हालत में आननफानन लखनव के हॉस्पीटल में भर्वती कराया जहां पर चिकत्वकों ने प्रात्मी कुपचार कर गर्वती होने की वज़े से गंभीर हालत में कुईन मेरी में रिफर कर दिया जहां पर आग से जुलसी गर्वती महिला ने 7 जन्वरी सन 2019 को जुलसी हुई बच्ची को जन्व दिया था इलाज के दौरान दोनों की हुई मौत के बाद भाई दिवाकर सिंग ने पती सुबीर सिंग ससुर सोहन सिंग वासास को नामित करते हुए तहरीर हसन गंज कोतवाली को दी है दिवाकर सिंग ने बताया है कि पती सुखबीर सिंग ससुर सुहन सिंग वा सास ने केरो सीन डाल कर बहन सहलेंडरी को जलाया है परतेरीर देने के बाद हरसन गंज पुलिस हाथ पर हाथ रखकर बैठी हुई है अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं हो पाई है दिवाकर सिंग ने बताये भी पुलिस ने अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं की है बहन के पेट में बच्चा था जिससे उसको पुनमारी रिफर किया गया फिर वहां डिलेवरी हुई डिलेवरी के दौरान बच्चा मरत पेदा हुई अंदर से इतना जुलस गई थी बच्ची मर गई थी एक दम जुलस लगई और बड़ता हुई पुलिस को तहरीर ती है तर पुलिस द्वारा स्वासन हमें ये मिला है कि हम इसमें मकदमा पंजी कर रहे हैं और दोस्ती लोगों की खिलाबतार हुई तहरीर सुकभीर सिंग हुआ उनके पिता सोहन सिंग हुआ उनकी माता की खिलाबतीन लोगों खिलाबतार हुई थाने में बैठाल कर हमारे सामने सब लोगों को बैठाला जा रहा था लेकिन किसी ही गिरबता ही नहीं थी अभी तक हुआ है